आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है वक्र x square plus two y square minus four x minus six y plus eight equal to zero के उस बिंदु पर अवलंब का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका भुंजक टू है। तो बेसिकली भुंजक क्या होता है? उस बिंदु का x निर्देशांक, भुंजक इक्वल टू एक्स निर्देशांक। तो हमें x निर्देशांक कितना दे रखा है? X निर्देशांक हमें दो दे रखा है। तो जब हमें x दे रखा है तो सबसे पहले y निकाल लेते हैं। तो देखो दो का whole square plus two y square, चार दूनी आठ minus six y plus eight equal to zero. तो यहाँ से हम इसको देखें तो देखो ये एट से एट कैंसिल हो जाएगा, two y square minus six y plus दो का होल स्क्वायर यानी फोर इक्वल टू जीरो। यहाँ से y square minus three y plus two equal to zero, इसको फैक्टर कर लेते हैं। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, y minus one and y minus two equal to zero. तो यहाँ से हमें y के दो मान मिलेंगे, y इक्वल टू वन भी होगा और y इक्वल टू टू भी होगा। इसका, इसका मतलब ये होगा कि हमारे पास अवलंब के दो समीकरण होंगे। तो जो हमारे पास दो बिंदु हैं तो दो समीकरण होंगे। पहला बिंदु मान लेते हैं दो कॉमा एक है और दूसरा बिंदु ये मैंने मान लिया बिंदु ए और दूसरा बिंदु मैंने बी मान लिया दो कॉमा दो, जिनमें x तो समान है लेकिन y अलग अलग है। तो अब अवलंब, अब हमारे पास बिंदु तो है लेकिन प्रवणता नहीं है। तो सबसे पहले हम इस वक्र का अवकलन करेंगे। तो हम जानते हैं चूंकि d y by d x of x की पावर एन का जो अवकलन होता है वो हमारा होता है एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन। तो ऐसे ही एक्स स्क्वायर का अवकलन क्या हो जाएगा, two x, two y square का फोर वाई, अब वाई का अवकलन एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं तो d y by d x आ जाएगा, माइनस फोर एक्स का minus four, minus six y का minus six d y by d x, और एट तो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का अवकलन तो जीरो होता है, तो zero plus equal to zero. तो यहाँ से हमें d y by d x का मान कितना मिल जाएगा, तो d y by d x का मान यहाँ से हमें मिले, मिलेगा four minus two x upon four y minus six. इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, two minus x upon two y minus three. अब ये तो हमारी क्या है, d y by d x क्या होती है, एक तरीके से किसी भी वक्र पर स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है जो कि किसी बिंदु पर खींची जाती है, स्पर्श रेखा की प्रवणता। और हम जानते हैं कि अवलंब की प्रवणता क्या होती है, अवलंब की प्रवणता उसी बिंदु पर अभिलंब की प्रवणता ये हमारी होती है minus one upon d y by d x, यानी इसके व्यतिक्रम का माइनस चिन्ह। तो हमें क्या मिल जाएगी ये two y minus three upon x minus two. तो अब हम इन दोनों बिंदुओं पर प्रवणता निकाल लेते हैं। तो बिंदु ए पर प्रवणता एट ए, तो टू वाई, तो ए हमारा टू कॉमा वन है, तो two into one minus three upon two minus two. तो यहाँ से हम देखें तो यहाँ से हम देखें तो हमारी प्रवणता कितनी आएगी, आ, ये माइनस वन अपॉन ज़ीरो, यानी प्रवणता हमारी है इनफाइनाइट, बेसिकली अनंत प्रवणता है, यानी 90 डिग्री का एंगल बना रही है। ठीक है, और प्रवणता बी बी बिंदु पे निकालें, प्रवणता अगर हम बी बिंदु पे निकालें तो बी बिंदु पर कितनी हो जाएगी, two into two minus three upon two minus two. तो यहाँ पर भी वही चीज, तो यहाँ पर भी हमें प्रवणता, यानी दोनों बिंदुओं पर ही हमारी प्रवणता क्या है, सेम है। तो इसके लिए अब समीकरण कैसे निकालेंगे, तो हम जानते हैं कि अगर हमारे पास कोई बिंदु x one and y one है, कोई बिंदु मान लो जनरल, और किसी रेखा की प्रवणता m है, तो उस रेखा का समीकरण हमारे पास होता है y minus y one equal to m into x minus x one. तो ऐसे ही हमारे पास बिंदु तो दो हैं, प्रवणता हमारे पास वन अपॉन जीरो यानी इनफाइनाइट है। तो पहले बिंदु ए पर बात कर लेते हैं, तो y minus one equal to प्रवणता हमारी infinite into x minus two, तो वन अपॉन जीरो, तो ये तो हमारा हो जाएगा जीरो और ये हमारा x माइनस टू। तो यहाँ से अवलंब का समीकरण क्या निकला, x इक्वल टू टू। बिंदु बी पर बात करेंगे तो y minus two equal to y minus two equal to infinite into x minus two. तो यहाँ पर भी वही सेम कहानी, zero equal to x minus two. तो दोनों ही बिंदुओं पर अभिलंब का एक ही समीकरण होगा जो कि x इक्वल टू टू होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।